Everyone, I am Richa Sharma. आप सब कैसे हो? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। और इस वीडियो में हम करेंगे एक्सरसाइज 15 और वीडियो को एंड तक वॉच करना है, बीच में स्किप नहीं करनी है। और वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Change the voice of the following sentences. आपको वॉइस चेंज करनी है। अगर आपका सेंटेंस एक्टिव वॉइस में है तो उसे पैसिव वॉइस में चेंज करना है और पैसिव वॉइस में है तो उसे एक्टिव वॉइस में चेंज करना है। फर्स्ट है आपका ओबे योर पेरेंट्स, अपने माता पिता की आज्ञा मानो। तो ये क्या दी जा रही है हमको? एडवाइस। तो मैंने बताया था जिसमें ऑर्डर या एडवाइस दी जा रही हो एंड उसमें आपका ऑब्जेक्ट भी हो, तो आपको लेट से पैसिव वॉइस स्टार्ट करना है। तो इसमें ऑब्जेक्ट क्या है? अपने माता पिता की आज्ञा मानो। किसकी मानो? अपने माता पिता की, यानी कि योर पेरेंट्स आपका ऑब्जेक्ट है। तो हमें ये लेट से स्टार्ट करना होगा। हमें पहले लेट लिखना है, फिर योर पेरेंट्स लिखना है, फिर आपको बी लगाना है और जो वर्ब है आपकी ओबे उसकी थर्ड फॉर्म यहाँ पे लिख देनी है। ये बन गया आपका पैसिव वॉइस। ठीक है, इसमें यू जो होता है वो इसमें हाइड होता है, तो बाय यू हम यहाँ लिखेंगे नहीं इसलिए। ठीक है, तो आपको यहीं पे फिनिश कर देना है। नेक्स्ट करते हैं please lend me your book, कृपया करके अपनी बुक मुझे दे दो। तो आपको मैंने बताया था कि जिसमें प्लीज़ आए या काइंडली आए तो आपको शुरुआत करनी है यू आर रिक्वेस्टेड टू से। ठीक है, तो यू आर रिक्वेस्टेड टू फिर लिखनी है जहाँ से आपकी वर्ब है लैंड मी, फिर आपको सेम लिख देना है बिल्कुल लैंड मी योर बुक। ठीक है, ये तब करना है आपको जब या तो प्लीज़ दिया हुआ हो या फिर काइंडली दिया हुआ हो। नेक्स्ट करते हैं नेवर टेल ए लाई, झूठ मत बोलो। ठीक है, तो क्या मत बोलो? झूठ, ए लाई। तो ये क्या दी जा रही है? एडवाइस दी जा रही है एक तरीके से। तो हम स्टार्ट करेंगे लेट से, लेट, फिर ए लाई की ए लाई लिखेंगे, फिर नेवर लिखेंगे। मैंने बताया था अगर नेगेटिव है तो आपको बी से पहले नॉट या फिर नेवर जो भी दिया हो वो लिख देना है। नेवर बी और टेल की थर्ड फॉर्म होती है टोल्ड। तो ये बन गया आपका पैसिव वॉइस। नेक्स्ट करते हैं do not pluck flowers, flowers मत तोड़ो। तो ये क्या है, एक तरीके से ऑर्डर दिया जा रहा है। तो हम क्या करेंगे, लेट से स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल लेट लिखना है, फिर आपको क्या मत तोड़ो, फ्लावर्स। तो फ्लावर्स क्या है इसमें, ऑब्जेक्ट। तो हमने द फ्लावर्स लिख लिया। यहाँ थोड़ा एरर हो गया है, दा नहीं आएगा यहाँ, फ्लावर्स लिख लिया। फिर ये नेगेटिव है क्योंकि डू नॉट लिखा हुआ है तो हमें नॉट लिखना है, फिर बी लगाना है और प्लग की थर्ड फॉर्म होती है प्लग्ड, तो प्लग्ड लिख देना है। ठीक है, नेक्स्ट है do not spit everywhere. Spit होता है थूकना, ठीक है, तो हर जगह ना थूकें। तो ये क्या है, एडवाइस दी जा रही है, ठीक है। तो मैंने बताया था कि एडवाइस दी जा रही है बट इसमें कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं है, और जब ऑब्जेक्ट ना हो और एडवाइस हो तो हमें सेंटेंस जो पैसिव वॉइस हम बनाते हैं वो यू आर एडवाइस टू से बनाते हैं, है ना। मैंने पिछली वीडियो में बताया हुआ है ये सारी चीज़ें। तो यू आर एडवाइस, पहले अगर ये नेगेटिव है तो पहले आपको नॉट लिखना है, उसके बाद टू लिखना है। अगर ये नेगेटिव नहीं है तो you are advise to direct लिख देना है, ठीक है। अगर नेगेटिव है तो पहले टू से पहले आपको नॉट लिखना होगा, नॉट टू, और फिर सेम लिख देना है स्पिट एवरीवेयर। तो ये बन गया इसका पैसिव वॉइस। नेक्स्ट करते हैं काइंडली हेल्प मी, कृपया मेरी मदद करो। तो फिर जिसमें प्लीज़ आए एंड काइंडली आए तो आपको स्टार्ट करना होता है passive voice you are requested to से, ठीक है, टू, और फिर जो आपकी वर्क दे रखी है हेल्प, और जो बाकी दे रखा है फिर सेम लिख देना होता है टू के बाद, ठीक है। ये बन गया आपका पैसिव वॉइस। नेक्स्ट करते हैं please do this much for me. फिर वही आपका प्लीज़ दे रखा है तो आप किससे स्टार्ट करोगे, यू आर रिक्वेस्टेड टू, और फिर जो भी आपका क्वेश्चन में दे रखा होगा टू के बाद आपको सेम लिख देना है do this much for me. तो ये बन गया इसका पैसिव वॉइस। नेक्स्ट है अनलोड ऑल द हॉर्सेस, सभी घोड़ों को उतारो। तो ये क्या है, ऑर्डर दिया जा रहा है तो हमें लेट से स्टार्ट करना होगा। लेट लिख दिया, किसको उतारो, सभी घोड़ों को। तो ऑल द हॉर्सेस ऑब्जेक्ट भी मिल गया हमें, तो ऑल द हॉर्सेस लिखेंगे, फिर बी लिखेंगे। अनलोड की थर्ड फॉर्म होती है अनलोडेड, तो हम लिख देंगे अनलोडेड। नेक्स्ट करते हैं do not make a noise, शोर मत करो। तो क्या मत करो, शोर। तो ये क्या है, आपको ऑर्डर दिया जा रहा है, ठीक है। तो ए नॉइज हमें ऑब्जेक्ट भी मिल गया, तो हम लेट से स्टार्ट करेंगे, लेट, फिर आपको ए नॉइज लिखना है, फिर ये नेगेटिव है क्योंकि डू नॉट लिखा हुआ है तो हमें पहले नॉट लिखना है, फिर बी लगाना है, और मेक की थर्ड फॉर्म होती है मेड, तो मेड लिख देना है। नेक्स्ट करते हैं डू नॉट टच इट, इसे टच मत करो। तो किसे टच मत करो, इसे, यानी कि इट ऑब्जेक्ट है और ऑर्डर दिया जा रहा है, ठीक है। तो हमें लेट से स्टार्ट करना है, लेट, फिर इट को लिखेंगे, फिर नेगेटिव है तो नॉट आएगा, फिर बी, और टच की थर्ड फॉर्म होती है टच्ड। तो यहाँ आपके टेन क्वेश्चंस फिनिश होते हैं। नेक्स्ट करते हैं please pour some water into this glass. फिर मैं बताती हूँ जिसमें प्लीज़ आए और काइंडली आए, तो यू आर रिक्वेस्टेड टू से स्टार्ट करना होता है पैसिव वॉइस, तो हम लिखेंगे यू आर रिक्वेस्टेड टू, और फिर जो भी आपका दे रखा हो वो आपको सेम लिख देना है, pour some water into this glass. ये बन गया आपका पैसिव वॉइस। नेक्स्ट करते हैं you are order to run away from here.
ये आपका ऑलरेडी पैसिव वॉइस में दे रखा है क्योंकि यू आर ऑर्डर टू लिखा हुआ है, हमें बनाना है ये एक्टिव वॉइस में। तो यू आर ऑर्डर टू कब लगाते थे? जब हमें कोई भी ऑब्जेक्ट ना दिया हो और ऑर्डर दिया गया हो, हमें ऑर्डर दिया गया हो और कोई भी हमें ऑब्जेक्ट ना दिया हो, तब हम यू आर ऑर्डर टू से बनाते हैं। और जब हमें ऑब्जेक्ट दिया हो तब हम लेट से बनाते हैं। तो हमें कुछ नहीं करना, ये और यू आर ऑर्डर टू हम ऐड करते हैं और बाकी हम सेम क्वेश्चन का ही लिख देते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ रन अवे फ्रॉम हेयर, यहाँ से आपको रन अवे फ्रॉम हेयर लिख देना, ये बन गया इसका एक्टिव वॉइस। नेक्स्ट है never speak ill of others, दूसरों के बारे में बुरा मत बोलो। तो एडवाइस दी जा रही है, किसके बारे में मत बोलो, दूसरों के बारे में, यानी कि इल ऑफ अदर्स। तो हम लेट से स्टार्ट करेंगे, लेट फिर इल ऑफ अदर अदर्स, फिर आपको नेवर लिखना है, ठीक है, क्योंकि नेगेटिव भी है, नेवर फिर बी, और फिर आपको स्पीक की थर्ड फॉर्म स्पोकन। नेक्स्ट करते हैं you are advise to avoid bad company. तो यू आर एडवाइस टू, आपको यू आर एडवाइस टू तब लिखा जाता है जब आपका ऑब्जेक्ट नहीं दिया हो और एडवाइस दी गई हो एक्टिव वॉइस में, ठीक है, तब यू आर एडवाइस टू से हम बनाते हैं पैसिव वॉइस। तो इसमें भी कुछ नहीं करना है आपको, अवॉइड बैड कंपनी लिख देना है, यही आपका एक्टिव वॉइस बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं let his speech be listen to with attention. तो लेट से स्टार्ट हो रहा है एंड बी भी लगा हुआ है, तो ये आपका पैसिव वॉइस में है, हमें चेंज करना है एक्टिव वॉइस में। तो आप क्या करेंगे, क्योंकि हमारा इम्पेरेटिव सेंटेंस हमेशा वर्ब से स्टार्ट होता है, तो पहले हमें लिसन लिखना होगा। ये लिसन थर्ड फॉर्म दे रखी है बट हमें फर्स्ट फॉर्म लिखनी है। लिसन आ गया, फिर टू विद अटेंशन ये हो गया, और क्योंकि ये ऑब्जेक्ट होगा एक्टिव वॉइस का तब ये सब्जेक्ट बना है पैसिव वॉइस में, तो इसको आपको क्या लिख देना है लास्ट में, हिज स्पीच। तो यहाँ आपकी एक्सरसाइज फिनिश होती है और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.